नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो आज का ये वीडियो जो है CURRENT AFFAIRS सेक्शन को कवर करेगा, ठीक है। तो स्पेशली ये वीडियो जो है BA honours arts social science के स्टूडेंट्स के लिए बना है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के। लेकिन जहाँ भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर चाहे वो इलाहाबाद विश्वविद्यालय हो या कोई अन्य विश्वविद्यालय हो या किसी बीए का हो, बीकॉम का हो, बीएससी का हो, एलएलबी का हो, ठीक है, उन सब के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए पैटर्न को देखते हैं। ये मैं आपको पैटर्न बताता हूँ पहले यहाँ के आर्ट्स सोशल साइंस का, ठीक है। तो टाइम आपके पास टू आवर्स है, मैक्सिमम मार्क्स थ्री सिक्सटी हैं। क्वेश्चन पेपर को फोर सेक्शंस में डिवाइड किया गया है, ठीक है। और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, वन ट्वेंटी क्वेश्चन हैं and every question carry three marks. यहाँ पर आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगी, हर एक गलत आंसर का एक मार्क्स आपका डिडक्ट हो जाएगा सही वाले में से, ठीक है। तो जबकि आपको इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं मिलेगी। तो कौन-कौन से चार सेक्शन हैं? जीके एंड CURRENT AFFAIRS, जिसको हम अभी कवर करने जा रहे हैं, सिक्सटी क्वेश्चन आएंगे इसके, वन एटी मार्क्स। इस पर आपको बहुत फोकस करना है। और जनरल मेंटल एबिलिटी मैंने इस पर वीडियो बना दिया है, आप जाकर देख लें। वीडियो में इलाहाबाद बीएचयू हो सकता है कि स्पेशली वो इलाहाबाद के लिए बनाया हो, लेकिन इम्पॉर्टेंट सबके लिए है, ठीक है। तो फोर्टी फाइव मार्क्स की ये होगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी फिफ्टीन क्वेश्चन फोर्टी फाइव मार्क्स, इसके भी वीडियो बना दिए हैं, आगे बना देंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि notification मिल जाए। और फिर उसके बाद लैंग्वेज एंड लिटरेचर, जिसमें आपको हिंदी या इंग्लिश के ट्वेंटी फाइव थर्टी क्वेश्चन करने होंगे नाइन्टी मार्क्स के, ठीक है। या तो आप इंग्लिश करिए या तो हिंदी। तो इन सब की वीडियो आपको मिल जाएंगे। आपको जाना कहाँ है, प्लेलिस्ट में जाना है। चलिए देखते हैं जीके के CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है, which state has decided to celebrate the first day of month as no vehicle day from दो हज़ार बीस, ठीक है। तो वह है आपका राजस्थान, करेक्ट ऑप्शन। इन्होंने डिसाइड किया है कि महीने का जो पहला दिन होगा हम नो व्हीकल डे की रूप में सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। कोई कुछ नहीं चलाएंगे, ठीक है, पैदल और साइकिल। तो राजस्थान यहाँ आया है तो मैं राजस्थान के बारे में कुछ बता देता हूँ। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर है, ठीक है, पिंक सिटी। तो इस वहाँ का गवर्नर कौन है आप बताएंगे क्या? कमेंट सेक्शन में गवर्नर आप बताइए। सीएम मैं बता देता हूँ अशोक गहलोत हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी के हैं। लेजिस्लेचर की बात करें तो यहाँ यूनिकैमरल होता है। यहाँ का लेजिस्लेचर जो है, स्टेट लेजिस्लेचर, वो यूनिकैमरल होता है। जैसे अपने उत्तर प्रदेश का है तो वो बाई कैमरल है, ठीक है। राजस्थान का जो लेजिस्लेचर होगा यूनिकैमरल होगा और वहाँ दो सौ सीटें होती हैं।
ठीक है। और ये देश का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि में, ठीक है, एरिया की दृष्टि दृष्टि में, बाकी उत्तर प्रदेश पॉपुलेशन की दृष्टि में। तो लिटरेसी रेट यहाँ का भी अच्छा खासा है, सिक्सटी सिक्स परसेंट है, ठीक है। यहाँ का जो फेवरेट डांस है वो आप लोग जानते होंगे अच्छे से, जो जानते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए। Next question, question number two, which ministry has decided to launch a portal called Santusht for redressal of grievances of employment providers and employees? तो ये आपके ministry of labour and employment, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन ये होगा। संतुष्ट क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था लॉन्च करने का, जो इन्होंने पोर्टल लॉन्च किया है, तो इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि is to provide transparency, accountability and effective delivery of public services, ठीक है, ठीक है, ये था इसका ऑब्जेक्टिव संतुष्ट का। तो इसको किसने किया है, ministry of labour and employment ने, ठीक है। Next question, question number three, in which railway station India's first oxygen parlour is opened? Oxygen parlour क्या होता है, इसमें हम पैसे देते हैं और जाके फ्रेश ऑक्सीजन लेते हैं। तो नासिक में पहला हमारा ऑक्सीजन पार्लर इंडिया का खुला है, ओपन हुआ है, ठीक है, नासिक रेलवे स्टेशन पर। अब तो दिल्ली में भी आ गए, साउथ दिल्ली में, ठीक है, उसको पार्लर नहीं बोलते, उसको कुछ और बोलते हैं। Four, question number four, which two countries signed an agreement against the attack on nuclear bases in 1988? तो ये आपके हमारे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, ठीक है, कि हम एक दूसरे के न्यूक्लियर बेसिस पे अटैक नहीं करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आ सकता है कि तब के प्रधानमंत्री और तब के प्रधानमंत्री, इंडिया के 1988 के प्रधानमंत्री, किन किन प्रधानमंत्री के बीच में समझौता हुआ था? ये तो देश हो गए, ठीक है, लेकिन किन किन प्रधानमंत्री के बीच में समझौता हुआ था, अगर आप खोज सकते हैं तो खोजिए, या तो मैं, मैं बता दूंगा, पूछिए कमेंट सेक्शन में कौन है। Question number five, which organisation has recently launched mobile added note identifier application money app? तो ये आपके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वाले हैं, ठीक है, इन्होंने लॉन्च किया है। मुंबई, ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है पता है? मुंबई में है, महाराष्ट्र, न्यू इंडिया, ठीक है, सॉरी इंडिया, और फिर उसके इंडिया नहीं भारत। फिर उसके बाद इस्टेब्लिश, इसका रिजर्व बैंक आरबीआई का इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? तो ये एक अप्रैल को इस्टेब्लिश हुई हुई थी 1935 में, 1935 में, ठीक है, मतलब हो गया करीबन करीबन पचासी छियासी साल हो गए। और गवर्नमेंट सॉरी गवर्नर कौन है इसका इस समय प्रेजेंट टाइम में? Shaktikanta Das, first governor of RBI, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। अभी का गवर्नर मैं बताता हूँ, शक्तिकांत दास, और फर्स्ट गवर्नर बताएंगे, ठीक है।
और एक क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि during the demonetisation in India who is the governor general of RBI, ठीक है, तो आप बताएंगे शायद उर्जित पटेल था। Next question, question number 6, at which place ceremony organised by Netaji Subhash Chandra Bose for the 76th anniversary of hoisting the flag? तो ये पोर्ट ब्लेयर में, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर जहाँ पर आपको वो पॉपुलर सा जेल कौन सा था, अ, सेलुलर जेल, यही पोर्ट ब्लेयर में है शायद, ठीक है। और ये कैपिटल सिटी किसका है? अंडमान एंड निकोबार का कैपिटल सिटी है Port Blair, okay, Indian territory में। Question number 7, which Sikh guru's birthday is celebrated as Prakash Parv? Prakash Parv, Parv के रूप में किसका, किस सिख गुरु का जन्मदिवस मनाया जाता है? तो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी हैं, गुरु गोविंद सिंह जी, ठीक है। गुरु गोविंद सिंह के पिताजी का नाम था गुरु तेग बहादुर, ठीक है। और जो इनका जन्म हुआ था गुरु गोविंद सिंह का, ये हुआ था उन्नीस, सॉरी, सोलह सौ छाछठ में, 5 जनवरी 1666, पटना सिटी में हुआ था। पटना का कोई स्टूडेंट है क्या? पटना सिटी का, पटना सिटी में, ठीक है, हुआ था इनका जन्म। और इनकी कहानी तो बड़ी अजीब है, मीन्स यादगार कहानी, गर्व करने वाली कहानियाँ हैं इनके पास, इन, इनसे related. तो इनके 4 पुत्र थे, 4 में से क्या था, फतेह सिंह, जोरावर सिंह दो ऐसे पुत्र थे जिनको चुनवा दिया गया था, दीवालों में चुनवा दिया गया था, ठीक है, तब के मुस्लिम शासकों के द्वारा। भारत हिंदुस्तान का पहला ऐसा परिवार है जिसने अपनी पूरे परिवार को कुर्बान कर दिया था देश की आज़ादी के लिए। Which country is the largest sources of FDI in India in the first half of financial year 2019-20? FDI का मतलब foreign direct investment, okay. First financial largest source of FDI तो सिंगापुर है, ठीक है, ओके, तो सिंगापुर करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर, सिंगापुर की कैपिटल क्या होगी बताना जरा। Question number 9, according to the announcement made by ISRO, what is the estimated cost of Chandrayaan 3 project? Chandrayaan 3 के बारे में अच्छे से पढ़ लो, क्वेश्चन आएंगे। तो 600 करोड़ रुपए इसकी लागत थी, ठीक है, बनाया इसरो ने था। चेयरमैन कौन था? सॉरी, चेयरमैन कौन था? हाँ, चेयरमैन कौन था? चेयरमैन के सिवन थे, ठीक है। जब प्राइम मिनिस्टर ने गले लगाया तो आंखों में आंसू आ गए। और फिर उसके बाद डायरेक्टर कौन था? चंद्रयान 3 का डायरेक्टर कौन था? मिशन डायरेक्टर कौन था? मुझे याद नहीं आ रहा। पी, पी वीरामुत, पी वूरा कुछ ऐसे करके था, पी वीरामुथावेल ऐसे कुछ करके था नाम भाई, आप लोग सर्च कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायरेक्टर चंद्रयान 3 का कौन था? चंद्रयान 2 का डायरेक्टर तो एम वनीता जी थी, लेकिन चंद्रयान 3 का डायरेक्टर कौन था, इसको सर्च कर लीजिए क्योंकि ये करंट में चल रहा है, आ सकते हैं क्वेश्चन इसमें।
Next question, question number 10, which state has declared 2020 as the artificial intelligence year and signed MOU? ठीक है, which state has declared 2020 as the artificial intelligence year, वैसे कोविड ईयर हो गया ये, had signed MOU with research companies for research in the field of artificial intelligence। तो ये आपका तेलंगाना है, ठीक है, जो आंध्र प्रदेश से अलग हुआ, आंध्र प्रदेश ही से अलग हुआ ना शायद। तो तेलंगाना है, तेलंगाना, तेलंगाना का गवर्नर, आप सारे स्टेट का गवर्नर याद होना चाहिए, सीएम याद होना चाहिए, ठीक है। किसी भी स्टेट का एक क्वेश्चन तो आता ही है कहीं ना कहीं, किसी ना किसी स्टेट का एक गवर्नर आपको पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। सीएम तो बहुत मुश्किल से पूछता है, लेकिन गवर्नर ज़रूर पूछता है। तो किसने डिक्लेयर किया? तेलंगाना ने। एमओयू का मतलब समझते हैं आप लोग, यहाँ एमओयू आया है, and signed MOU with research companies. MOU का मतलब होता है memorandum of understanding. What? Memorandum of understanding. इसका मतलब होता है it is a type of agreement which is signed between two, two का मतलब बाइलेटरल हो गया और कई सारे हैं तो मल्टीलेटरल होता है, ठीक है। It is a type of agreement which is signed between multi bilateral और मल्टीलेटरल पार्टीज, ठीक है। दो है तो बाइलेटरल है, कई हैं तो मल्टीलेटरल है। Next question, question number 11, Sunita Lakra announced her retirement with which sports is associated with. इनके बारे में पता होना चाहिए। Sunita Lakra is the defender of Indian hockey team, okay, defender है हमारी हॉकी टीम की। इन्होंने अनाउंस ले लिया क्योंकि इनके इंजरी आ गई थी, तो इनको मेडल भी बहुत सारे मिले एशियन गेम्स में। और दूसरी बात, जो इंडियन हॉकी टीम है उसकी कैप्टन कौन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि उनको अभी प्राइज भी मिला है, वो वर्ल्ड वाइड प्रेस्टिजियस अवार्ड मिला है, तो वो रानी रामपाल हैं, captain of Indian women hockey team, ठीक है। इनको athlete of the year, world game athlete of the year award भी मिला है, ठीक है। Next question, question number 13, Umaro Sissoco Embalo has been recently elected as president of which country? तो ये प्रोनाउंसिएशन आप क्लियर करो, कौन सा देश है यार, इसका नाम तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ, ठीक है। Next question, question number first, sorry 14, prime minister Modi recently inaugurated 5 young scientific laboratories of which organisation? The defence research and development organisation, option D is correct. Next question, question number 15, the first satellite 2020 will launch on January 17 2020, what is, what is the name of this satellite? तो जी सेट 13, ठीक है। आप लोग करिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। ख्याल रखिए अपना, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए अगर अच्छा लगे तो।